मुख्या मंतरी ने कॉंग्रेस पर तंच कसते हुए आजादी के बाद 70 सालों में परशिक्षित नहीं होने के करण कॉंग्रेस द्वारा अपने कारे करताओं के लिए परशिक्षित सिवर लगाये जाने की बात कही उन्होंने कॉंग्रेस द्वारा लूट और लोगों के लिए काम नहीं करने के कारण भारत के कॉंग्रेस मुक्त होने का दावा किया उन्होंने मीडिया से बात करते हुए केंदर सरकार द्वारा लाएगे भीकल एक्ट पर देशवर में हुए बवाल के बाद आदिकतर राजियों में इसे ततकाल लागो करने में संकोच दिखाया है जिसमें कई बीजेपी साशित राजिय भी शामिल थे परदेश की मुख्यमंतरी जेराम ठाकुर ने उन्हा में मीडियें के सवालों के उत्तर में इस बात का दावा किया कि उन्होंने एक्ट में बारी जर्माने की बात तो मानी लेकिन इसके साथ ही उन्होंने इस एक्ट के कारण देशपर में दुर्गटनाओं में कमी आने का वी धावा किया वही मुख्यमंतरी ने कॉंग्रेस पर तंज कसते हुए आजादी के बाद सत्तर सालों में परश्रिक्षित नहीं होने के कारण कॉंग्रेस द्वारा अपने कार्यकरताओं के लिए परश्रिक्षिन सीविल लगाने जा रही है कि कॉंग्रेस अपने कार्यकरता नेताओं के लिए परश्रिक्षिन सीविल लगाने जा रही है कि अधितास गलूने से इसको सभी सभी कार दिया यहां पर यह अची बात है लेकिन गौत आया जब मोद्य की दूसरी बाद फिर से दिश के पठांगिंत्री के पर पर पहुंचे मजबूत होकर के पहुंचे और ज्यादा मजबूती आप लोगों ने दी उस बशाती सारी च होता हो तो तप्ष्यों गर्हार पर हुआ है लेकिन उस तप्ष्य को छुपाने की बिटाने की कोशिश होती है यहीं में कहना जाता हूं